हेलो एवरीवन, स्वागत है METAMORPHOSIS में। मैं नागेंद्र आप सभी का स्वागत करता हूं और आज एक बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपसे शेयर करने आया हूं कि आज के अखबार में uset की जो पोस्ट है वो कई सालों बाद जो है स्वीकृत की गई है और जल्दी एग्ज़ाम आपके समक्ष होगा। और आप जानते हैं कि uset का एग्ज़ाम उन लोगों के लिए कितना इम्पोर्टेंट है जो लोग उत्तराखंड के अंदर कॉलेजेस में असिस्टेंट प्रोफेसर की जॉब चाहते हैं और वो पहला एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है जिसको पास करना ज़रूरी होता है। तो मैं आज कुछ इंपॉर्टेंट टिडबिट्स लेके आया हूँ इसके बारे में, जिससे कि जो लोग इसके लिए इंटरेस्टेड हैं वो तैयार हो सकें। और इंग्लिश के uset के और बाकी जितने भी सब्जेक्ट के uset के पेपर हम शुरू कर रहे हैं उनकी भी इंफॉर्मेशन आपसे शेयर करूँगा। तो पहली बात मैं जल्दी से ये बता दूं कि इसकी डिटेलिंग में जाने से पहले कि हम किस किस बैच को स्टार्ट कर रहे हैं। तो आप यहाँ लिखे देख सकते हैं, जो ब्लैक में लिखे हुए हैं ये तो इमीडिएटली हम स्टार्ट कर रहे हैं uset के। जैसे इंग्लिश है, इंग्लिश में मैं खुद uset में स्टेट टॉपर रैंक्स में रह चुका हूँ, तो मैं आपको खुद टीच करूँगा। नीचे हिस्ट्री है, हिस्ट्री में हमारे जो टीचर हैं वो नेट जेआरएफ हैं और पीएचडी। पॉलिटिकल साइंस सारे नेट जेआरएफ पीएचडी टीचर हैं। एजुकेशन में भी नेट जेआरएफ और बायोलॉजी में भी। और ये सारे लोग बहुत ही एकेडमिकली साउंड लोग हैं, जो कोई डीयू और कोई कहीं बाहर से पढ़ा हुआ है और नेट और पीएचडी, और कुछ लोग जेआरएफ हैं जो बहुत ही अच्छा कमांड रखते हैं सब्जेक्ट में। जो रेड में आपको दिख रहा है वो हमारे पाइपलाइन में कोर्सेस, वो हम जल्दी स्टार्ट करने वाले हैं। उसमें एक कॉमर्स है, मैनेजमेंट है, इकोनॉमिक्स है और हिंदी। इनमें भी हम नेट जेआरएफ फैकल्टी को ही आपके समक्ष लाएंगे। तो आशा करता हूं कि जो लोग uset से जुड़ना चाहते हैं और बढ़िया तरीके से कोर्स को करना चाहते हैं, इसके बारे में बाद में डिटेलिंग लेके शेयर करूंगा। अभी तो फ़िलहाल मैं आपको कुछ uset के बारे में जानकारी देने के लिए आया हूं और किस कोर्स को हम स्टार्ट कर रहे हैं। तो हमारे वहाँ जो हमारा डिस्क्रिप्शन है यूट्यूब में, उसमें कुछ लिंक मैं इन सबसे जुड़ने के लिए दूंगा, आप उसमें ज्वाइन कीजिए, वहाँ इससे रिलेटेड इंफॉर्मेशन शेयर की जाएगी। अब आते हैं, कुछ लोगों को uset के बारे में ये पता नहीं है, कुछ लोग मुझे लगातार फ़ोन कर रहे हैं कि क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, क्या-क्या नॉर्म्स हैं, क्या चीज़ें हैं। तो मैं उन चीज़ों को आपके सामने क्लियर कर लूँ कि uset के एग्ज़ाम के लिए जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो ये है कि आप पोस्ट ग्रेजुएशन में 55% आपके पास होना चाहिए अगर आप जनरल हैं।
और अगर आप जनरल कैंडिडेट नहीं हैं, एस सी, एस टी या ओ बी सी और पी डब्ल्यू डी यानी पर्सन विद डिसेबिलिटी, तो आपको पाँच परसेंट का रिलैक्स मिलता है, आप फिफ्टी परसेंट में इसको दे सकते हैं। तो क्लियर है कि जनरल्स के लिए 55 परसेंट पोस्ट ग्रेजुएशन में और बाकी जो मैंने नॉन क्रीमी लेयर आपको बताई ओबीसी और फिर एससी और एसटी और पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स के लिए है फाइव परसेंट के रिलैक्स के साथ ओनली फिफ्टी परसेंट। अब कुछ लोगों का ये प्रश्न हो सकता है कि सर अगर कोई पीएचडी हो तो क्या उसमें भी रिलैक्सेशन है? ऑफ कोर्स आपके लिए पीएचडी अगर आप ऑलरेडी हैं, जिन्होंने कई लोग बिना uset या नेट के पीएचडी भी कर लेते हैं, अगर आप पीएचडी हैं और आपके पोस्ट ग्रेजुएशन में 55% मार्क्स नहीं हैं तो आपको एक कंडीशन में 5% रिलैक्सेशन मिल सकता है, यानी आप 50% अगर आपके हैं पोस्ट ग्रेजुएशन और पीएचडी हैं आप, तो भी आप इसके लिए एलिजिबल हैं। लेकिन शर्त यह है कि आपका जो पीजी एग्जाम है वो 19 सितंबर उन्नीस सौ इक्यानवे, 19 सितंबर 1991 से पहले का होना चाहिए। क्लियर? तो फिर से अगर मैं इसको दोहराऊं तो अगर आप पीएचडी हैं लेकिन पोस्ट ग्रेजुएशन में 55% नहीं है तो आप एक शर्त में 50% में भी एलिजिबल हो सकते हैं अगर आपने अपना पोस्ट ग्रेजुएशन 19 सितंबर 1991 से पहले किया हो। एक सवाल ये भी आता है कि सर इसके लिए एज लिमिट क्या है, एज क्राइटेरिया? तो आप सभी लोगों के लिए ये बहुत रिलैक्सिंग चीज़ है कि चाहे वो नेट हो चाहे uset हो, आपके लिए मैक्सिमम एज क्राइटेरिया कुछ भी नहीं है। इसमें कोई भी एज के लोग uset का एग्जाम दे सकते हैं और अपीयर हो सकते हैं। फिर एक और इंफॉर्मेशन इंपॉर्टेंट आपके लिए शेयर करूंगा कि जो अपीयरिंग लोग हैं, जो अभी पोस्ट ग्रेजुएशन के एग्जाम में अपीयर कर रहे हैं या फिर उन्होंने अपीयर हो चुके हैं और result का वेट कर रहे हैं, वो भी इसको दे सकते हैं, वो भी uset में बैठ सकते हैं, वो भी फॉर्म भर सकते हैं। और उसके साथ शर्त यह है कि उन्हें uset के result आने के बाद दो साल के अंदर अपना पोस्ट ग्रेजुएशन सर्टिफिकेट जो है या डिग्री, जो पोस्ट ग्रेजुएशन की डिग्री है वो दिखानी होगी, या जो भी उसकी मार्कशीट है वो दिखानी होगी, जिसमें आपका पोस्ट ग्रेजुएशन क्लियर होना चाहिए उन्हीं कंडीशंस के साथ कि जनरल 55% और बाकी की जो कैटेगरी है वो 50%। अगर इन कंडीशन के साथ आप जो है दो साल के अंदर result आने के बाद अपना जो पोस्ट ग्रेजुएशन का डिग्री है या जो भी मार्कशीट है वो अगर वहाँ सामने प्रस्तुत कर देते हैं तो आप भी इसमें अगर आप क्वालिफाई कर चुके हैं तो आपको भी जो है uset का सर्टिफिकेट इशू हो जाएगा। कुछ लोगों को ये पता नहीं होता है, जैसे वो कैटेगरी के लोग हैं, अगर वो एस सी, एस टी या ओ बी सी जो भी नॉन क्रीमी लेयर है या फिर पी डब्ल्यू डी कैटेगरी के हैं, तो वो एक चीज को बहुत बढ़िया तरीके से तैयार कर लें, क्योंकि वो चीज़ फिर उन्हें लास्ट में धोखा देगी। वो ये कि अगर आपका जो कैटेगरी का सर्टिफिकेट है वो बहुत पहले का बना हुआ है तो आप बिल्कुल अवेयर हो जाइए कि आपका सर्टिफिकेट एक साल से पुराना नहीं होना चाहिए। अगर वो पुराना हो चुका है तो जल्दी से उसे रिन्यू करा लीजिए और उसको, जिससे कि आप जब फॉर्म आए तो आपको बहुत ज़्यादा परेशानी ना हो और आप वेल प्रिपेयर्ड रहें। तो ये थी कुछ बेसिक कंडीशंस, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, क्या चीज़ का ध्यान रखें और किसके लिए तैयार रहें। रही बात प्रिपरेशन की, तो Metamorphosis is always at your door step. मैं ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों तरीके के बैच स्टार्ट कर रहा हूँ और हमारी फैकल्टीज सारी रेडी हैं। We are all set with all the things, all the tools, all the MCQs, all the things are ready, all the matter and all the faculties filled with enthusiasm. And एक और इम्पॉर्टेंट चीज़, कई लोगों को मेरे ऑफलाइन कोचिंग का एड्रेस नहीं पता, तो मैं आज आपको शेयर करने आया हूँ, क्योंकि कई लोग पूछते रहते हैं तो मुझे लगा कि शायद लोगों को पता नहीं है, तो मैं आप शेयर करने आया हूँ कि मैं हल्द्वानी से जो है पूरा इंस्टीट्यूट चलाता हूँ and I belong to Haldwani in Uttarakhand. और हल्द्वानी में एक बहुत ही प्रोमिनेंट जगह है पंचक्की चौराहा, उसमें बिल्कुल चौराहे पे हमारा इंस्टीट्यूट जो है Metamorphosis वहाँ पर सिचुएटेड है, जहाँ पर के लिए आपको कहीं से भी, चाहे आप नैनीताल की ओर से आ रहे हो या पहाड़ों की ओर से आ रहे हो, चाहे प्लेन्स की ओर से आ रहे हो, चाहे रामनगर काशीपुर की ओर से आ रहे हो, हर जगह से बहुत आसानी से ट्रांसपोर्टेशन अवेलेबल है और बहुत आसानी से कोई भी आपको पहुंचा सकता है। So if you are interested in offline courses तो आप जल्दी से जल्दी मुझसे कांटेक्ट कीजिए। कांटेक्ट नंबर ये लिखा है seven four one seven five double six eight seven four, जिससे कि मैं आपके बैचेस को जल्दी स्टार्ट कर सकूं और टाइमिंग दे सकूं। और इंग्लिश के बैचेस की अगर मैं बात करूं, जिसकी कि मेरी एक्सपर्टीज़ है, तो इंग्लिश के हम चार से पाँच बैच uset के चलाएंगे according to the time variation. So आप लोग उन टाइम को चुन सकते हैं और आप स्टार्ट कर सकते हैं। सो, बाकी की और कुछ इन्फॉर्मेशन uset के बारे में डिटेल लेके जल्दी हाजिर होऊंगा। तब तक के लिए दोस्तों आप मन बनाइए और तैयार रहिए और चुनिए Metamorphosis को, हमें भी मौका दीजिए। और जिसको फिर भी कोई कंफ्यूजन है किसी चीज़ को लेके uset में, तो वो मुझसे कांटेक्ट कर सकता है पर्सनली और मैं आपके हर आंसर दूंगा। Thank you, have a nice day.